Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, Delhi police driver written exam की तैयारी करने के क्रम में हम लोग मोटर वाहन से संबंधित मुख्य धाराएँ, जिसका पार्ट वन पहले ही हो चुका है, आज का वीडियो पार्ट टू है। तो पार्ट टू में हम लोग ए, बचा बचे हुए जो भी धाराएँ हैं वो देखेंगे और इसी तरह पार्ट करके आते रहेंगे। तो अगर आप लोगों ने वो पार्ट वन नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं, उसका जो लिंक वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं मोटर वाहन संबंधित मुख्य धाराएँ। ये नहीं कि हम लोगों को पूरा वकील नहीं बनना है मोटर वाहन अधिनियम से, जो पूरा संपूर्ण धारा पढ़ लेना है, पूरा नहीं पढ़ना है। जो वीवीआई है, वीवीआई कहने का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो हमारे एग्जाम व्यू से यानी कि रिटन एग्जाम में पूछने की संभावना होगी, वही धाराएँ मुख्य धाराएँ हम लोग पढ़ेंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने भारत में कब लागू हुआ, क्या नाम है पूरा मोटर मोटर वाहन अधिनियम 1988 का, ये सब देख चुके थे। और इसका संशोधन कितने बार, पाँच बार किया गया था। कब कब, ये सब डेट पिछले वीडियो में हम देख चुके हैं। और चैप्टर, कुल चैप्टर कितने थे इसमें, चौदह, और कुल धाराएँ दो सौ सत्रह मुख्य धाराएँ, और इसके उपधाराएँ भी है। और उसके बाद अनुसूची कितने, दो अनुसूची दो है इसके अंतर्गत। ओके, तो ये सब हम लोग देख चुके थे। और कहाँ तक देखे थे, तो ये गोल्डन आवर वगैरह सब कुछ देख चुके थे। और ये भी दे, देख लिए थे एच जी भी क्या है, एच एम भी क्या है, एल एम भी क्या है, ये सब हम लोग देख चुके थे। तो आज से धारा मतलब धारा दो देख रहे थे, उसमें कुछ बचा हुआ है तो हम आज वो देखते हैं। तो ये बचा हुआ है धारा दो उपधारा ए, यानी कि धारा टू ए। तो इसमें क्या बोल, बोला जा रहा है, इसमें इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल व इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा के लिए नियम व शर्तें जोड़ी गई है। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल किसको बोलते हैं, जो बैटरी से चलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बोलते हैं। और वह इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा, ई रिक्शा जो अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा आप लोग देखते होंगे, जगह जगह ई रिक्शा ई रिक्शा आ गया है। तो उससे संबंधित कौन सा धारा के अंतर्गत आता है, तो वो धारा दो ए के अंतर्गत आता है। उसके बाद देखिए एक नोट रूप में है, क्या है ये, तीन पहिए वाले इलेक्ट्रॉनिक वाहन में 4000 वोल्ट से अधिक का बैटरी नहीं होनी चाहिए। देखिए सब कुछ के लिए एक कंडीशन होता है, तो ये भी एक कंडीशन है। 4000 वोल्ट से अधिक व्यक्ति क्यों नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे मतलब ऐसे साइंटिफिक दिमाग लगा के तब ऐसा कानून में जोड़ा जाता है कि अगर मान लीजिए 4000 से ज़्यादा होगा, आदमी उस पर बैठा रहेगा, तीन पहिया वाहन है, तो क्या होगा, मतलब वोल्टेज ज़्यादा आ जाएगा तो करंट भी लगने का डर लगे, झटका देने का डर लगेगा। उसके बाद ये भी रहेगा कि वेट ज़्यादा हो जाएगा। बहुत तरह की मतलब पॉइंट है वो देख के ये सब सोचा जाता है, उसके बाद इसमें डाला जाता है। ओके, तो ये किसके धारा दो ए के अंतर्गत आती है। उसके बाद नेक्स्ट धारा देखते हैं। देखिए नेक्स्ट धारा क्या है, ये हम लोग चैप्टर वन में ही पढ़ रहे हैं। चैप्टर वन में क्या क्या है, धारा वन और टू, जिसके अंतर्गत जितने भी धारा और उपधाराएं आती है वो चैप्टर वन में है, जो धारा वन और धारा टू है। और देखिए यातायात सिंह संकेतों, यातायात संकेतों कहने का मतलब ट्रैफिक रूल, जितना भी चिन्ह है ना ट्रैफिक सिग्नल, तो वो सब किस धारा के अंतर्गत आता है कि नहीं आपको ये पालन करना है, ये इसके अंतर्गत आता है, तो वो है धारा दो पैंतालीस के अंतर्गत, धारा सेक्शन टू फोर्टी फाइव के अंतर्गत। ओके, इसमें ट्रैफिक सिग्नल जितने भी आते हैं वो इम्पोर्टेंट है एकदम, जितना स्टार मारना है ना उतना स्टार मार लीजिए, स्टार मारते मारते पूरा कॉपी को रंग दीजिए। क्यों? क्योंकि ये पूछ लिया जाएगा कि बताइए कि ट्रैफिक सिग्नल कौन से धारा और कौन से उपधारा के अंतर्गत आते हैं, तो सेक्शन टू फोर्टी फाइव के अंतर्गत। ओके, उसके बाद एक चीज़ और आप लोगों को हम बता दें कि ट्रैफिक नियम का जितना भी संकेत है तो हम लोग देख चुके हैं, और कहाँ देखें स्पेशल वीडियो, चार वीडियो में पूरा ट्रैफिक सिग्नल मतलब कंप्लीट है, कितने टाइप्स के होते हैं क्या है, तो उसका भी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो आप लोग जाके देख सकते हैं। ओके, तो चलिए उसके बाद स्टार्ट करते हैं। ये तो हो गया, अब क्या आया, चैप्टर टू क्लोज हो गया, चैप्टर, चैप्टर वन क्लोज हो गया, जिसमें वो धारा सेक्शन वन और सेक्शन टू आ रहे थे। अब चैप्टर टू, चैप्टर टू के अंतर्गत धारा सेक्शन थ्री से ट्वेंटी एट तक, यानी धारा तीन से अट्ठाईस तक चैप्टर टू अध्याय दो के अंतर्गत आते हैं। देखते हैं, और ये सब हम इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट एकदम अलग कर लिए हैं, वो वो हम देख रहे हैं, ये नहीं कि पूरा धारा हम पढ़ाने लगे एक दिन से पूरा टाइम इसी में दिया, ऐसा कोई बात नहीं है। तो चलिए देखते हैं सेक्शन थ्री धारा तीन। धारा तीन कहती है कि सार्वजनिक स्थानों पर ड्राइविंग के लिए ड्राइविंग लाइसेंस का होना अनिवार्य है। ये कौन बोलता है? धारा तीन। यानी धारा तीन क्या बोलती है कि आप अगर एज ए ड्राइवर हो तो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना, जो जब सार्वजनिक स्थान यानी कि पूरा सार्वजनिक कहने का मतलब क्या है कि जो रोड पे आप गाड़ी चला रहे हैं, जहाँ पे आदमी का आवागमन है, बहुत तरह के गाड़ी आते जाते हैं, तो वहाँ पे आपको ड्राइविंग लाइसेंस होना अनिवार्य है, मतलब ज़रूरी है। तो ये और ड्राइविंग लाइसेंस ऐसे ही रहता है। उसके बाद देखिए क्या है, धारा तीन में ये बोल दिया। उसके बाद ये भी प्रावधान आना चाहिए कि जे लाइसेंस कैसे बनता है, क्या प्रोसेस रहना चाहिए, सब के अंदर सेक्शन के अंतर्गत आता है ना, तो वो सेक्शन फोर में है। सेक्शन फोर में देखिए, सेक्शन फोर धारा फोर, इसमें ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आयु सीमा का प्रावधान रखा गया है। ओहो हो, ये भी सही है, क्योंकि मान लीजिए ड्राइविंग सरकार क्या बोलेगा कि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, लेकिन कैसे बनता है, क्या प्रोसेस है, उसके लिए भी सेक्शन चाहिए ना, तो उसके लिए क्या सेक्शन फोर है। और ये चैप्टर किसके अंतर्गत आता है? चैप्टर टू के अंतर्गत। तो क्या है प्रावधान वो हम लोग देखते हैं।
सबसे पहले 18 वर्ष से कम आयु वाला व्यक्ति सार्वजनिक स्थान पर मोटरयान नहीं चला सकता है तथा 20 वर्ष से कम आयु वाले व्यक्ति सार्वजनिक स्थान पर परिवहन वाहन नहीं चला सकते हैं। ये क्या बोल रहा है सर, कंफ्यूज हो गए सर। सर आप बताइए आखिर क्या बोल दिया। तो देखिए, जब आपका उम्र 18 वर्ष से कम रहेगा तो आप सार्वजनिक स्थान पर मोटरयान, यानी कि एक होता है कमर्शियल और एक पर्सनल होता है। पर्सनल मतलब आप कोई भी गाड़ी जो गियर वाला हो वो आप नहीं चला सकते हैं। लेकिन अगर बी अठारह वर्ष हो जाता है और बीस वर्ष आपका नहीं हुआ है तो तब क्या आप नहीं कर सकते हैं परिवहन, जिस पे यात्री एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं उसको परिवहन वाहन कहते हैं, तो वो आप बीस वर्ष से कम आयु में नहीं चला सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर आपकी उम्र 16 वर्ष की है, आप केवल 50 से, अगर आपकी वर्ष 18 वर्ष से कम है, अगर 16 वर्ष की है तो आप केवल 50 सीसी तक का इंजन का मोटरसाइकिल या स्कूटी चला सकते हैं। 50 सीसी, सीसी क्या है? What is CC? CC is cubic centimetre, यानी कि वॉल्यूम, इंजन का वॉल्यूम उसको बोलते हैं हम लोग सीसी। जब इंजन चैप्टर पढ़ाएँगे ना, पढ़ाते हैं, ऐसा बात कितना बताए भी है सीसी, तो उसमें हम आपको सीसी के बारे में डिटेल चर्चा दी है। सीसी क्यों है? देखिए, ए, जो सिलेंडर का है वो सिलेंडर का वॉल्यूम कितना है? Pi by four D square, okay, Q और उसके बाद एच है। क्यों? क्योंकि ये देखिए ये सिलेंडर गोलाकार रहता है तो इसका तो हाइट हो गया, एक क्या है व्यास भी रहता है, तो डी स्क्वायर यानी कि सेंटीमीटर का, एक मिनट थोड़ा देर स्पेस कम, ये देखिए pi by four D square H, ये हो गया वॉल्यूम किसका, सिलेंडर का। सिलेंडर आकार में ही नहीं इंजन रहता है। तो उसके बाद देखिए डी स्क्वायर यानी कि डी स्क्वायर कहने का मतलब सेंटीमीटर का स्क्वायर इनटू हाइट, हाइट भी क्या रहेगा सेंटीमीटर में, तो क्या हो जाएगा सेंटीमीटर का क्यू, यानी कि सेंटीमीटर क्यू, क्यू मतलब समझ रहे हैं ना, इसी को क्यूबिक सेंटीमीटर बोलते हैं। तो इसी को सीसी, मतलब इतना लोग फैलाए रहते हैं। क्या है सीसी? सीसी क्या है? सीसी इंजन का वॉल्यूम का मेजर करने का यूनिट है। ओके, तो बताएँगे, और ये भी बता बताए भी है कि जे वो वीडियो जाके देखिए ना इंजन वाला, उसमें सारा क्लियर किए हुए हैं, जिसमें सिलेंडर आकार का ही इंजन क्यों रहता है, गोलाकार का या वर्गाकार क्यों नहीं रहता है, ए टू जेड बताए बताए हैं, केवल आप जाके वीडियो तो देखिए और उसके बाद देखते हैं। तो ये रहा पचास सीसी से कम कितना, सोलह वर्ष की आयु वाला। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं।
परिवहन वाहन कम से कम 20 वर्ष की आयु होने पर आप ट्रांसपोर्ट व्हीकल चला सकते हैं। वही जो ये बोला कि आप, आपके पास अनुभव हो जाना चाहिए तो, तो आप सीखे और जाके परिवहन वाहन चला दीजिए। अपना तो खैर डेंजर जोन में है और दूसरे को भी डेंजर जोन में खुदा ना खास कुछ हो गया तो आप ही के ऊपर जिम्मेदारी आएगी। इसलिए इसके लिए ए, मतलब सीमा रखा गया है कि 20 वर्ष की आयु होने पर ही आप ट्रांसपोर्ट यानी कमर्शियल परिवहन वाहन चला सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए एक नोट्स पे एकदम इम्पोर्टेंट पॉइंट है नोट। अगर केंद्र सरकार चाहे तो 18 की 18 वर्ष की आयु में एक व्यक्ति भी परिवहन वाहन चलाने की अनुमति दे सकती है। आपातकालीन स्थिति, कब? आपातकालीन, आपातकालीन स्थिति मतलब समझ ही रहे, कोई इमरजेंसी हो आप, और ये भी आप पूरा ट्रेंड हो, मतलब आपका हुनर ऐसा हो कि आपको देख ले जहाँ ये बंदा है जो अठारह अठारह वर्ष का है, बीस वर्ष से कम है और आप सही से चला लेते हैं गाड़ी तो आपको अनुमति दे दी जाएगी। ओके, और कब? आपातकालीन स्थिति में। उसके बाद देखिए सेक्शन फाइव, धारा पाँच, धारा तीन एवं चार के उल्लंघन करने पर मोटर यान के मालिकों का, का उत्तरदायी। मतलब देखिए अगर धारा तीन क्या बोलता है, धारा तीन और धारा चा, चार है जो ड्राइविंग लाइसेंस अनिवार्य है। मान लीजिए आप अंडर एज है यानी कि अठारह वर्ष से कम है, आप पकड़े जाते हैं तो उसके लिए अगर उल्लंघन करते हुए पकड़े जाते हैं तो उसका जो उत्तरदायी होगा वो कौन होगा, मोटर यान के मालिक होगा। ओके, आ, आ, मतलब आप तो अंडर एज है तो आपको तो कोई मतलब वो सिखाने वाला आपके जो वही बताएंगे ना, जो गाड़ी के मालिक रहेंगे या आपके गार्जियन, तो वही है सेम। उसके बाद देखिए सेक्शन सेवन, सेक्शन सेवन क्या बोल रहा है, वाहन चलाने के लिए लर्न, लर्नर लाइसेंस की, लर्निंग लाइसेंस की योग्यता किसी भी व्यक्ति को परिवहन ज्ञान चलाने के लिए शिक्षार्थी अनुज्ञप्ति तब तक नहीं दी जाती है तब तक कि उनसे हल्का वाहन चलाने, देखिए हल्का वाहन चलाने के लिए कम से कम एक वर्ष तक चालन अनुज्ञप्ति धारण नहीं की, यानी कि एक साल का आपका एक्सपीरियंस बोले या जो भी बोलिए, एक साल पुराना हो जाए तब आपको क्या परिवहन वाहन चलाने के लिए दिया जाएगा। ओके, ऐसे नहीं दिया जाएगा। उसके बाद देखिए नोट, नोट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ई रिक्शा गाड़ी, गाड़ी ई रिक्शा गाड़ी गाड़ी पर यह कंडीशन नहीं लागू नहीं होगा। क्या कंडीशन लागू नहीं होगा तो वो देखते हैं। 18 वर्ष से कम आयु के किसी व्यक्ति को बिना गियर वाली मोटरसाइकिल चलाने की, की शिक्षार्थी अनुज्ञप्ति उसकी देखरेख में, किसकी देखरेख में देखते हैं, देखरेख करने वाले व्यक्ति यानी आपके गार्जियन। देखिए क्या बोलते हैं, अठारह वर्ष के कम अगर आप ये बिना गियर वाले गा, गाड़ी चलाते हैं तो किन की देखरेख में, जो आपकी देखरेख कर रहे हैं उन व्यक्ति की देखरेख में लिखित सहमति के बिना नहीं दी जाएगी। यानी कि आप 18 वर्ष से कम आयु में हैं, अगर आप मान लीजिए कि बिना गियर वाला गाड़ी चलाना चाह रहे हैं तो आपको कब वो चलाने का अनुमति मिलेगा, जब आपकी देखरेख, कहने का मतलब है गार्जियन जिसके नाम पे बाइक है वो अगर लिखित सहमति दे दे तब जाके आपको गाड़ी मिलेगा, नहीं तो नहीं दी जाएगी। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद देखिए सेक्शन 8, लर्निंग लाइसेंस का दिया जाना, मतलब लर्नर लाइसेंस कब दिया जाता है, तो लाइसेंस बनाने की अथॉरिटी राज्य सरकार के अधीन कार्य करती है। ये तो बात सही है। लाइसेंस कहाँ बनता है, राज्य राज्य में, तो ये किसके अंतर्गत आएगा, तो राज्य सरकार के अंतर्गत आया है। उसके बाद देखिए ज-, जरूरी, जरूरी क्या है, उस राज्य की मामूली तौर पे निवासी कारोबारी होना चाहिए, यानी कि आप उस राज्य, राज्य के क्या होने चाहिए, आप उस राज्य के निवासी है तभी आपको मिलेगा, मतलब लर्निंग लाइसेंस देने की अनुमति है। या धारा ट्वेल्व, सेक्शन ट्वेल्व धारा बारह के अनुसार वह विद्यालय, ड्राइविंग स्कूल या, या स्था-, स्थापन स्थिति जहां पर मोटर यान चलाना सिखाया, सिखा, सिखाना चाहता है, यानी कि आपको कम, या तो कारोबारी मतलब हो उस राज्य के निवासी है या, या धारा बारह के अनुसार अगर आपको स्कूल ज्वाइन किए हैं तो वहाँ से आप प्रॉपर ट्रेनिंग ले चुके हैं ड्राइविंग के, तब आपको लर्निंग लाइसेंस दिया जाएगा। ओके, उसके बाद देखिए नोट पर, नोट पॉइंट क्या है, परिवहन वाहन का डीएल प्राप्त करने के लिए चिकित्सा प्रमाण पत्र की आवश्यकता होता है। बिल्कुल सही बात है, आप अपना जान नहीं ना दूसरे का भी जान जोखिम में डालेंगे। अगर मान लीजिए कोई ऐसा ड्राइविंग लाइसेंस बनाने पहुंच गया जिसका मेंटल मतलब दिमागी हालत सही नहीं है तो उसको नहीं ना दिया जाएगा। उस, इसलिए चिकित्सा प्रमाण पत्र या शरीर का कोई अंग ये तो नहीं है जो काम नहीं कर रहा है, तो ये सब देख के तब बनाया जाता है, तो इसलिए चिकित्सा प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। ओके, उसके बाद देखिए धारा चौदह, इसके अनुसार लर-, लर्निंग लाइसेंस को वैलिडिटी छः माह तक होती है। किसके अनु-, अनुसार, सेक्शन 14 के अनुसार जो लर्निंग लाइसेंस है उसकी वैलिडिटी कितने, छः माह तक होती है। ओके, उसके बाद देखिए क्या है, चालन अनुज्ञप्ति का दिया जाना, सेक्शन नाइन, सेक्शन नाइन में क्या है, ड्राइविंग लाइसेंस। ओके, तो जो व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति जो ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करना चाहता है वह उस राज्य का निवासी या कारोबारी या फिर उससे वही बात है बारह के अनुसार ड्राइविंग लाइसेंस या कोई ऐसा स्थान जहाँ पे गाड़ी चलाने का जो राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हो, वहाँ से आप गाड़ी सीख लिए हैं, तब आपको ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त कर सकते हैं, तब आप जाके ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त कर सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए धारा नौ तीन यानी कि सेक्शन थ्री और जो खंड है उपधारा है वो तीन है। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाते समय अधिकारी आपसे चालन का परीक्षण ले सकता है, यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस आप जब बनाने जाइएगा तो अधिकारी का ये नियम है और वो के सेक्शन नाइन नाइन थ्री के अंतर्गत कि आपसे वाहन चला के देख सक मतलब वाहन चलवा के देख सकता है। ओके, तो वही है। उसके बाद देखिए सेक्शन नाइन फाइव, तो धारा नौ उपधारा पाँच के अंतर्गत देखिए क्या बोल रहा है। अगर आवेदक परीक्षण परीक्षण में उत्तीर्ण नहीं होता है तो वह सात दिन के पुनः फिर परीक्षण दे सकता है, यानी कि आप गाड़ी आज नहीं चला पाते हैं, कोई कारणवश फेल हो जाते हैं, तो सात दिन बाद फिर से आप जाके परीक्षण दे सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए नेक्स्ट, ये सब याद कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए देखिए क्या है, उसके बाद ये तो हो गया। उसके बाद ये देखिए धारा ट्वेल्व बारह, सेक्शन बारह, सेक्शन ट्वेल्व धारा बारह, मोटर यानों चलाने के लिए शिक्षा देने वाले के लिए विद्यालय या स्थापनों का अनुज्ञापन, यानी कि ये किसके अंतर्गत, सेक्शन ट्वेल्व के अंतर्गत आता है। वो क्या है, देखिए विद्यालय कैसे खोले जाएँगे, तो इसका जो नोटिस है वो आपको देना पड़ेगा, जो विद्यालय कैसे खोले जाएँगे, क्या रहेगा मेरे विद्यालय में फैसिलिटी, यानी कि ड्राइविंग टेस्ट वाले में। उसके बाद देखिए किस प्रकार के वाहनों से ड्राइविंग सिखा सिखा सकते हैं, यानी कि वाहन ये तो नहीं है जो पूरा एकदम खराब है, ऐसा नहीं, वाहन का भी जांच करवाना आवश्यक है। कितनी उनके पास जगह होनी चाहिए, यानी कि स्पेस भी वहाँ पे इम्पोर्टेंट रोल करती है, यानी कि आपके पास जगह होगा तभी उतना जो भी वो नियम बनाया होगा जी इतना ज़मीन रहना चाहिए आपके पास, तब जाके स्कूल खुल सकता है। जो ड्राइविंग स्कूल का हेड होता है उसकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये भी इम्पोर्टेंट रखता है, क्योंकि आपका अगर क्वालिफिकेशन सही नहीं है तो वो दिक्कत हो जाएगी ना। गाड़ी के बारे में अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए, ये वो, तो ये सब होना आपके पास ज़रूरी है। उसके बाद देखिए इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो फाइव क्या बोला है, किसी मोटरयान के चालन में दक्षतापूर्ण शिक्षा के लिए शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम, पाठ्य विवरण का अवधि का वर्णन। तो ये सब आपके पास, यानी कि मान लीजिए कि ड्राइवर एफिशिएंसी शिक्षा के लिए हम बताए ना क्वालिफिकेशन क्यों मांग रहा है, क्वालिफिकेशन इसलिए ना मांग रहा है कि आपके पास गाड़ी के बारे में, उसका मेंटेनेंस के बारे में अच्छा खासा नॉलेज होता कि आपका, आपके पास जो स्टूडेंट आए उसको प्रॉपर ज्ञान दे सके। तो यही है। चलिए आज यहीं तक रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में और बहुत सारे धाराएँ हैं जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, ये नहीं कि सारे धाराएँ हम पढ़ाने लगेंगे, जो इम्पोर्टेंट है, जो एग्जाम भी उससे एकदम भी आई है, वो सब हम लोग देखेंगे। ओके, और एक बात और हम आप लोगों को बता दें कि ये सब पीडीएफ हम सेंड कर दूंगा इसमें टेलीग्राम ग्रुप में। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन हो सकते हैं। और उसके बाद एक और बात, अगर आप लोग ई बुक लेना चाहते हैं हमसे तो हमारे जो कॉन्टैक्ट नंबर है seven five six four eight six four four five nine, ये शशि कुमार का कॉन्टैक्ट नंबर है। यहाँ से आप लोग व्हाट्सअप या टेलीग्राम के माध्यम से ए, बुक मंगा सकते हैं, पीडीएफ रहेगा तो वो पीडीएफ ले सकते हैं। ओके, तो और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, और एक बात और, एक सपोर्ट कीजिए। लाइक करके ये होगा कि हमें मनोबल बढ़ता है, ताकि हम आपके पास मतलब अच्छा से अच्छा वीडियो, जो भी टॉपिक उसमें अच्छा परफॉर्मेंस करने का कोशिश करते हैं। तो इसलिए लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब जरूर चैनल कर दीजिएगा ताकि हमें भी मनोबल मिले और ए, आपके, आपसे हम जुड़े रहे। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, ए, और जो भी मतलब प्रॉब्लम होगा वो हमें कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख सकते हैं। Thank you.